मेरा एक खुशहाल परिवार था। मैं एक कंपनी में ऑफिस और मानव संसाधन प्रबंधक थी। मेरे पति इलेक्ट्रिसिटी ब्यूरो में ऑफिस प्रबंधक और सहायक कंपनी के प्रमुख थे। उनकी तरक्की उपनिदेशक के पद पर होने वाली थी। हमारा बेटा भी बहुत स्मार्ट था। हमारा परिवार सुखी जीवन जी रहा था। सभी परिचित हमारी प्रशंसा करते थे। जब मैं इस खुशहाली का आनंद ले ही रही थी, तभी कुछ बहुत बुरा हुआ। मेरे पति ड्राइवर की बीवी के साथ चक्कर में पड़ गए। इस अचानक धक्के ने मेरी दुनिया पूरी तरह से हिलाकर रख दी। मैंने कई दिनों तक न कुछ खाया, न सो पाई। मैं गुस्से से भर उठी। मैंने बहुत अपमानित महसूस किया। मैं इतनी तकलीफ में थी कि मैं मरना चाहती थी। मैं अपने हाथ में जहर की शीशी लेकर मरने ही वाली थी। तभी मुझे अपनी बूढ़ी माँ और छोटे बेटे का ख्याल आया। अगर मैं मर गई तो मेरी बूढ़ी माँ अपनी बेटी को दफनाने का सदमा कैसे झेल पाएगी और बेटे को जीवन में बहुत मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा। उसके पिता पर अब भरोसा नहीं किया जा सकता। अगर उसकी माँ गुजर गई तो क्या वो बिल्कुल अनाथ नहीं हो जाएगा?
हाँ।
इन ख्यालों से मेरा दिल पिघल गया। मैं घुटनों पर बैठी रोने लगी। मैंने गोलियों को फर्श पर बिखेर दिया। थोड़ी देर बाद जिंदगी और मौत के बीच कहीं से मैं उस दर्द से बाहर निकल आई, मगर मेरी सुकून भरी जिंदगी मुझे वापस नहीं मिली। मैं उस औरत से बेइंतहा नफरत करने लगी। मुझे लगा मेरे तमाम दुख दर्द का कारण सिर्फ वही है। उसने हमारे खुशहाल परिवार को तबाह कर दिया। मैंने सोचा, मुझे तबाह करके तुझे सुकून से जीने नहीं दूंगी। मुझे मुश्किल में डालने की तुझे यकीनन दोगुनी कीमत चुकानी पड़ेगी। मैंने उसे मारा पीटा, लोगों को उसके घर भेजकर तोड़फोड़ करवाई ताकि वो वापस घर जाने से भी डरे। मैंने उसे डराकर भयंकर दुविधा में तो डाल दिया, पर मेरी पीड़ा बरकरार थी। मैं अपने टूटे हुए घर की परछाई से बचकर नहीं निकल पाई। तभी एक परिचित ने मेरे साथ प्रभु यीशु का सुसमाचार साझा किया। मुझे बाइबल की एक प्रति दी।
इसे पढ़कर प्रभु यीशु की सहनशीलता, सब्र और क्षमाशीलता ने मेरे दिल को छू लिया। मैंने प्रभु के बारे में पढ़ा, निष्पाप होकर भी इंसानों के छुटकारे के लिए उसे सूली पर चढ़ा दिया गया। फिर मैं अपने पति और उस औरत को एक बार माफ क्यों नहीं कर सकती? प्रभु से मैंने शक्ति देने की प्रार्थना की, उन्हें माफ करने के लिए सहनशीलता और सब्र देने की विनती की।
परमेश्वर का धन्यवाद।
परमेश्वर का धन्यवाद।
फिर मैंने और मेरे पति ने झगड़ना बंद कर दिया। उस औरत पर भी गुस्सा नहीं दिखाया, लेकिन उसके खिलाफ अपने द्वेष को मैं नहीं छोड़ पाई। मैं अपने परिवार, अपने बेटे और अपनी जिंदगी को आगे बढ़ाने के लिए इन हालात को जबरन सहन करने लगी। मगर मुझे हैरानी हुई कि मेरे पति ने संयम दिखाना तो दूर, चीजों को बदतर बना दिया। उन्होंने अपनी नौकरी छोड़ दी और उस औरत के साथ भाग गए। इसे भला मैं कैसे झेल पाती? ये विश्वासघात मैं कैसे बर्दाश्त करती? मैंने वकालत में पहुंच के तरक्की पाने का मौका पति की खातिर छोड़ दिया था। मैंने बच्चे की देखभाल की, रोज खाना बनाया, पति के लिए घर का सारा काम किया। अपने पति की तरक्की के लिए मैंने हर जगह तालमेल बिठाया। बदले में मुझे मिला सिर्फ अपने पति की ओर से विश्वासघात और दर्द। मैं अब और सहन नहीं कर सकती थी। मेरे पति इतने निर्दयी थे कि मैं उनसे नफरत करने लगी। मुझे उस औरत से भी घृणा थी। मैं उसका मरा हुआ मुंह देखना चाहती थी, भले ही इसमें मैं मर ही क्यों ना जाऊं। मैंने उन दोनों की आमदनी के हर जरिए को बंद कर देने की कोशिश की ताकि वे गुजर बसर ना कर सकें। जल्दी ही जब खाने पीने के लाले पड़ गए तो वे शहर लौट गए। एक दिन मेरे पति रोने लगे, माफी मांगकर कहा कि वे गलत थे। कसम खाई कि नए सिरे से जिंदगी शुरू करेंगे। कहा कि दोस्तों से बात करके शहर से बाहर उनके काम का तबादला करवाने में मदद करूं ताकि एक अलग माहौल में नई जिंदगी शुरू हो सके। उनकी बात मुझे बड़ी सच्ची लगी। इसे सुनकर और उनका दुख देखकर मेरा दिल पसीज गया। मैं भी बीते दिनों की दुख भरी बातें भुलाकर एक नई शुरुआत करना चाहती थी, इसलिए मैंने उनका अनुरोध मान लिया। मैंने दोस्तों से बात की ताकि हम दोनों का तबादला हो। हम फिर से एक साथ रहने लगे। उनके मुझे खुश रखने की तमाम कोशिशों के बाद भी मुझे लगा कि मेरे पास कहने को कुछ नहीं था। इसके बावजूद मैं हमारी शादी को लेकर भ्रम पाले हुए थी, ये सोचकर कि घाव को भरने में वक्त लगता है।
लेकिन एक बात ने मुझे और भी ज्यादा चौंका दिया कि जब मैं तबादले करवाने के काम में लगी थी, तभी मुझे पता चला कि वे फिर उस औरत से मिलने गए थे। अब मैं अपना गुस्सा रोक नहीं पाई और चीख कर उनसे जाने को कहा। दो दिन बाद वो बिना कुछ कहे ही चले गए और फिर कभी नहीं लौटे। इस मुकाम पर पहुंचने के बाद मेरी नींद खुली। मैं समझ गई कि वे दिल से प्रायश्चित करना ही नहीं चाहते थे। वे इसलिए लौटे थे क्योंकि उनके पास गुजारा चलाने को पैसे नहीं थे। उन्होंने मुझे बहला फुसलाकर फिर तिनके जोड़ने की इच्छा जताई, लेकिन ये सिर्फ एक दिखावा था। वे अपना तबादला करवाने के लिए मेरा इस्तेमाल कर रहे थे। इस बात का एहसास होने पर मेरा दिल टूट गया। मैं उन दोनों से बेइंतहा नफरत करने लगी। मैं उस औरत को बदसूरत बना देने की योजना बनाने लगी। जब मैं दुष्टता में डूबती जा रही थी, तभी सर्वशक्तिमान परमेश्वर ने उद्धार का अपना हाथ मेरी तरफ बढ़ाया और मैंने परमेश्वर के अंत के दिनों के कार्य को स्वीकार किया।
परमेश्वर का धन्यवाद।
परमेश्वर का धन्यवाद।
परमेश्वर के वचनों को पढ़कर मैंने दुनिया के अंधेरे और बुराई, समाज के दुख और वीरानी की वजहों को जाना। आइए परमेश्वर के वचनों का अंश पढ़ें।
ठीक है।
सर्वशक्तिमान परमेश्वर कहते हैं, ऐसी गंदी जगह में जन्म लेकर मनुष्य समाज के द्वारा बुरी तरह संक्रमित किया गया है। वो सामंती नैतिकता से प्रभावित किया गया है और उसे उच्च शिक्षा के संस्थानों में सिखाया गया है। पिछड़ी सोच, भ्रष्ट नैतिकता, जीवन पर मतलबी दृष्टिकोण, जीने के लिए तिरस्कार योग्य दर्शन, बिल्कुल बेकार अस्तित्व, पतित जीवन शैली और रिवाज, इन सभी चीजों ने मनुष्य के हृदय में गंभीर रूप से घुसपैठ कर ली है और उसकी अंतरात्मा को बुरी तरह खोखला कर दिया है और उस पर गंभीर प्रहार किया है। फलस्वरूप मनुष्य परमेश्वर से और अधिक दूर हो गया है और परमेश्वर का और अधिक विरोधी हो गया है। दिन प्रतिदिन मनुष्य का स्वभाव और अधिक शातिर बन रहा है और एक भी व्यक्ति ऐसा नहीं है जो स्वेच्छा से परमेश्वर के लिए कुछ भी त्याग करे।
एक भी व्यक्ति नहीं जो स्वेच्छा से परमेश्वर की आज्ञा का पालन करे। इसके अलावा न ही एक भी व्यक्ति ऐसा है जो स्वेच्छा से परमेश्वर के प्रकटन की खोज करे। इसकी बजाय इंसान शैतान की प्रभुता में रहकर कीचड़ की धरती पर बस सुख सुविधा में लगा रहता है और खुद को देह के भ्रष्टाचार को सौंप देता है। सत्य को सुनने के बाद भी जो लोग अंधकार में जीते हैं, इसे अभ्यास में लाने का कोई विचार नहीं करते। यदि वे परमेश्वर के प्रकटन को देख लेते हैं तो इसके बावजूद उसे खोजने की ओर उन्मुख नहीं होते हैं। इतनी पथभ्रष्ट मानव जाति को उद्धार का मौका कैसे मिल सकता है? इतनी पतित मानव जाति प्रकाश में कैसे जी सकती है? मानव जाति मेरी शत्रु के अलावा और कुछ नहीं है। मानव जाति ऐसी दुष्ट है जो मेरा विरोध और मेरी अवज्ञा करती है। मानव जाति मेरे द्वारा श्रापित दुष्ट की संतान के अतिरिक्त और कोई नहीं है। मानव जाति उस प्रधान दूत की वंशज ही है जिसने मेरे साथ विश्वासघात किया था। मानव जाति और कोई नहीं, बल्कि उस शैतान की विरासत है जो बहुत पहले ही मेरे द्वारा ठुकराया गया था और हमेशा से मेरा कट्टर विरोधी शत्रु रहा है। चूँकि सारी मानव जाति के ऊपर का आसमान बगैर स्पष्टता की जरा सी झलक के मलिन और अंधकारमय है और मानव दुनिया स्याह अंधेरे में डूबी हुई है। कुछ इस तरह कि उसमें रहने वाला कोई व्यक्ति अपने चेहरे के सामने हाथ को या अपना सिर उठाने पर सूरज को नहीं देख सकता है। उसके पैरों के नीचे की कीचड़दार और गड्ढों से भरी सड़क घुमावदार और टेढ़ी मेढ़ी है। पूरी ज़मीन पर लाशें बिखरी हुई हैं।
अंधेरे कोने मृतकों के अवशेषों से भरे पड़े हैं, जबकि ठंडे और छाया वाले कोनों में दुष्टात्माओं की भीड़ ने अपना निवास बना लिया है। मनुष्यों के संसार में हर कहीं दुष्टात्माएँ जत्थों में आती जाती रहती हैं। सभी तरह के जंगली जानवरों की गंदगी से ढकी हुई संतानें घमासान युद्ध में उलझी हुई हैं, जिनकी आवाज दिल में दहशत पैदा करती है। ऐसे समयों में, इस तरह के संसार में, एक ऐसे सांसारिक स्वर्गलोक में कोई व्यक्ति जीवन के आनंद की खोज करने कहां जा सकता है? अपने जीवन की मंजिल की खोज करने के लिए कोई कहां जाएगा? परमेश्वर की दृष्टि में लोग पशु की दुनिया में जानवरों की तरह हैं। वे एक दूसरे के साथ लड़ते हैं, एक दूसरे का वध करते हैं और एक दूसरे के साथ असाधारण बातचीत करते हैं। परमेश्वर की दृष्टि में वे इस तरह के वानर हैं जो उम्र या लिंग की परवाह किए बिना एक दूसरे के विरुद्ध षड्यंत्र रचते हैं।
आमीन।
परमेश्वर का धन्यवाद। परमेश्वर के वचनों से मेरा दिल रोशन हो गया।
परमेश्वर का धन्यवाद।
जब से शैतान ने इंसान को भ्रष्ट किया है, हमने अपनी अंतरात्मा, समझ और इंसानियत खो दी है। हम में कोई मर्यादा और सच्चाई नहीं रही। हम कपटी, स्वार्थी, घिनौने और कुटिल हैं। हम हमेशा दूसरों के बारे में जोड़ तोड़ करके निजी फायदे के लिए चाल चलते हैं। खुद की खुशी के सामने हमें दूसरों की कोई परवाह नहीं होती। हम दूसरों की तकलीफों पर खुशी के महल खड़े करते हैं।
हम्म।
हर मोड़ पर लड़ाई और मारकाट होती है। जानवरों की दुनिया की तरह जंगल राज चलता है। तुम मुझे ना खाओगे तो मैं तुम्हें मार डालूंगा।
हाँ।
नैतिक मूल्य गिरते ही जा रहे हैं। इंसान पाप की जिंदगी जी रहे हैं। सब दुराचार में लिप्त हैं, पाप में मजे ले रहे हैं। पति पत्नी एक दूसरे से विश्वासघात कर रहे हैं। दोनों एक दूसरे को धोखा दे रहे हैं।
लोग बुराई को पूजते हैं। स्त्री और पुरुष एक दूसरे की प्यास बुझाते हैं, अपनी हवस पूरी करते हैं। दुनिया पर शैतान की मजबूत पकड़ है। ये अधिक से अधिक अंधेरी और दुष्ट होती जा रही है।
हाँ।
ये पाप और व्यभिचार का अड्डा बन गई है।
वाकई।
लोग नीचे गिरते जा रहे हैं, अधिक दुष्ट और नीच होते जा रहे हैं। मुझे एहसास हुआ कि मेरे पति का विश्वासघात शैतान के जहर का नतीजा है।
बिल्कुल।
मैं भी कुछ अलग नहीं हूं। मैं भी शैतान के भ्रष्ट तरीकों को छोड़ नहीं पाई। जब दूसरे लोगों ने मेरे हितों को लांघा तो मैं रोष से भर गई। चाहने लगी कि मेरे दुश्मन मर जाएं। मैं काम या जिंदगी की प्रेरणा लिए बिना हर पल अपनी नफरत की आग में जल रही थी। अपने बेटे को भी मैंने इसमें घसीट लिया।
ऐसा ही होता है।
क्या ये सारी विपत्तियां शैतान की गढ़ी हुई नुकसानदेह चीजें नहीं थीं?
हाँ।
प्रार्थना करके और परमेश्वर के वचन पढ़ के मुझे जीवन के बारे में थोड़ी अंतर्दृष्टि मिली। इंसान दुष्ट और भ्रष्ट है। हम सभी एक दूसरे का शोषण करते हैं। सच्चा प्यार है ही नहीं। धीरे धीरे मैंने अपने पति और उस औरत से नफरत करना छोड़ दिया। बदला लेने का ख्याल भी मन से निकाल दिया।
परमेश्वर का धन्यवाद।
जब मैंने इन चीजों को छोड़ दिया तो मुझे एक जबरदस्त आज़ादी और राहत का एहसास हुआ। यही वो समय था जब मैंने एक नई जिंदगी शुरू की। हर दिन भाई बहनों से सभाओं में मिलने लगी, परमेश्वर के गुणगान के भजन गाने लगी। मुझे बहुत आज़ादी और राहत का एहसास हुआ।
परमेश्वर का धन्यवाद।
धीरे धीरे मुझे बेहतर लगने लगा और मैं फिर से मुस्कुरा सकी। फिर एक दिन अपनी एक करीबी सहेली से अचानक मेरी मुलाकात हो गई। वो बहुत दुबली पतली और थकी मांदी लग रही थी। मैं चौंक गई। उसने बताया कि उसके पति ने उसे धोखा दिया। तलाक की बातों के दौरान उसने जहर पीकर जान देने की कोशिश की, लेकिन उसे बचा लिया गया। वैवाहिक जीवन में हम दोनों को एक जैसा दुर्भाग्य मिला था। परमेश्वर की शरण में न होती तो मैं कब की मर चुकी होती और किसे पता अब तक मेरी कब्र पर कितनी ऊंची घास उग चुकी होती। फिर मैंने परमेश्वर के ये वचन पढ़े। पति अपनी पत्नी से क्यों प्रेम करता है? पत्नी अपने पति से क्यों प्रेम करती है? बच्चे क्यों माता पिता के प्रति कर्तव्यनिष्ठ होते हैं? माता पिता क्यों बच्चों से अति स्नेह करते हैं? लोग वास्तव में किस प्रकार के उद्देश्य रखते हैं? क्या ये अपनी योजनाओं और स्वार्थी अभिलाषाओं को संतुष्ट करने के लिए नहीं है?
आमीन।
परमेश्वर के वचनों से मैं समझ सकी, करीब 20 साल साथ बिताने के बावजूद हमारी भावनाएँ इतनी कच्ची क्यों थीं। इसकी वजह है कि इंसानों के बीच सच्चा प्यार या स्नेह नहीं होता। ये सिर्फ निजी इच्छाओं की तृप्ति या इस्तेमाल के लिए होता है। जब कोई इस्तेमाल के लायक होता है तो हम उसकी चापलूसी करते हैं, काम होते ही उसे बाहर निकाल देते हैं, मानो वो कोई पुरानी कमीज या कूड़े का ढेर हो। सुखी परिवार और पति-पत्नी के बीच प्यार वो जाल है जो शैतान हमें धोखा देने के लिए इस्तेमाल करता है।
हाँ।
दुर्भाग्य से मैं इस बात को नहीं समझ सकी, इसलिए मैं शैतान की चालों को नहीं समझ पाई। मेरे पति के कुछ कुटिल झूठ और नकली आंसुओं ने मुझे धोखा दे दिया। मैं खुशी के झूठे एहसास में पूरी तरह अंधी हो गई थी। इन खोखली भावनाओं के खिलवाड़ में मेरी मती मारी गई थी। इसके पीछे मैंने जिंदगी गंवा ही दी थी। मैं कितनी बेवकूफ थी। शैतान की वजह से हम चालबाज, कपटी, स्वार्थी, घिनौने, लालची और दुष्ट हैं। सच्चा प्यार या स्नेह भला कैसे हो सकता है? इस मुकाम पर मुझे एहसास हुआ कि इंसान के लिए सिर्फ परमेश्वर का प्रेम ही सच्चा है। जब मुझमें नफरत का लावा बह रहा था, तब परमेश्वर के वचनों ने ही दिल से नफरत दूर की और दर्द मिटाकर मुझे सुकून दिया। मेरी आत्मा में शांति और आनंद का भाव पैदा किया। दुनिया में भला और कौन मुझे इस तरह प्रेम करेगा? परमेश्वर के प्रेम से बढ़कर और कौन प्यार कर सकता है? क्या परमेश्वर का प्रेम पाना इंसान के प्रेम को हासिल करने से ज्यादा खुशी नहीं देता?
हाँ।
इन विचारों ने मुझे सुकून पहुंचाकर परमेश्वर के उद्धार के लिए आभारी बनाया। परमेश्वर का धन्यवाद।
परमेश्वर का धन्यवाद।
फिर मैंने परमेश्वर के वचनों के कुछ अंश पढ़े।
मैं पढ़कर सुनाना चाहूंगी।
बढ़िया।
हजारों वर्षों की राष्ट्रवाद की बुलंद भावना ने मनुष्य के हृदय में जो घातक प्रभाव गहरे छोड़े हैं, लोग सामंती सोच से भी जकड़े हुए हैं, बिना किसी स्वतंत्रता के, बिना महत्वाकांक्षा या आगे बढ़ने की इच्छा के, बिना प्रगति की अभिलाषा के निष्क्रिय है, गुलाम मानसिकता में डूबे हैं इत्यादि। इन वस्तुगत कारकों ने मनुष्य जाति के वैचारिक दृष्टिकोण, आदर्शों, नैतिकता और स्वभाव पर अमिट रूप से गंदा और भद्दा प्रभाव छोड़ा है। ऐसा प्रतीत होता है जैसे मनुष्य आतंक की अंधेरी दुनिया में जी रहे हैं और कोई भी इस दुनिया के पार नहीं जाना चाहता और किसी आदर्श दुनिया में जाने के बारे में नहीं सोचता, बल्कि वे जीवन की सामान्य स्थिति से संतुष्ट हैं। बच्चे पैदा करने, पालने पोसने, पसीना बहाने, रोज का काम करने, एक खुशहाल परिवार के सपने देखने, दाम्पत्य प्रेम, नाती पोतों और खुशनुमा आखिरी सालों के सपने देखने में दिन बिताते हैं और शांति से जीवन जीते हैं।
सैकड़ों, हजारों साल से अब तक लोग इसी तरह अपना समय व्यर्थ गंवाते आ रहे हैं। कोई पूर्ण जीवन का सृजन नहीं करता। सभी इस अंधेरी दुनिया में एक दूसरे को मारने और षड्यंत्र करने और प्रतिष्ठा और संपत्ति की दौड़ में है। किसने कभी परमेश्वर की इच्छा जानने की कोशिश की है या परमेश्वर के कार्य पर ध्यान दिया है? मानवता के सभी अंगों पर अंधकार के प्रभाव ने कब्जा जमा लिया है और वही मानव प्रकृति बन गए हैं। और इसलिए परमेश्वर के कार्य को करना काफी कठिन हो गया है। परमेश्वर ने लोगों को आज जो सौंपा है उस पर वे ध्यान भी नहीं देना चाहते।
आमीन।
आमीन।
मैं भी एक अंश पढ़ती हूँ।
ठीक है।
मनुष्य का सारा जीवन शैतान के प्रभुत्व में बीतता है। कोई भी अपने बलबूते पर अपने आप को शैतान के प्रभाव से छुड़ा नहीं सकता। सभी लोग भ्रष्टता और खालीपन में बिना किसी अर्थ या मूल्य के एक गंदे संसार में रहते हैं। वो शरीर के लिए और वासना के लिए तथा शैतान के लिए ऐसी लापरवाह जिंदगियां बिताते हैं। उनके अस्तित्व का मूल्य नहीं है। मनुष्य उस सत्य को खोजने में असमर्थ है जो उसे शैतान के प्रभाव से मुक्त कर देगा। यद्यपि मनुष्य परमेश्वर पर विश्वास करता है और बाइबल पढ़ता है, फिर भी वो ये नहीं जानता कि अपने आप को शैतान के नियंत्रण से कैसे आज़ाद करे। विभिन्न युगों के दौरान बहुत ही कम लोगों ने इस रहस्य को जाना है और बहुत ही कम लोगों ने समझा है। वैसे तो मनुष्य शैतान से और देह से घृणा करता है, फिर भी वो नहीं जानता कि अपने आप को शैतान के फंसाने वाले प्रभाव से कैसे बचाए। आमीन।
आमीन। परमेश्वर के वचन जिंदगी की हकीकत का खुलासा करते हैं। क्या मैं इतने दुख का अनुभव इसलिए कर रही थी क्योंकि मैं तथाकथित सुखी जीवन की तलाश में थी? मैंने अतीत के बारे में सोचा। मैंने अपना अच्छा खासा करियर छोड़ दिया था ताकि मेरे पति आगे बढ़ सकें। घर और बच्चों की देखभाल का काम अपने जिम्मे ले लिया, ये सोच के कि महिलाएं घर संभालती हैं। अपने पति की अच्छी पत्नी बनने की कोशिश में मैं उन्हें अपना खून पसीना और आंसू देने को तैयार थी, भले ही इसकी कीमत मेरी अपनी जिंदगी ही क्यों ना हो। मैं घड़ी के साथ चलने वाली मशीन जैसी बन गई थी, अपने पति और परिवार के लिए लगातार कड़ी मेहनत करती रहने वाली। अपने पति की तरक्की पर मैं बहुत खुश हुई। उसके धोखा देने पर मैं टूट गई। घर पर खूब रोती रही, फिर भी बाहर जाने पर मुझे ज़बरदस्ती मुस्कुराना पड़ता। मेरे हमेशा दो चेहरे होते। जीने का ये बहुत थकाऊ और दर्दनाक तरीका था।
अपने टूटे हुए परिवार को जोड़ने में अपनी इज्जत का ख्याल छोड़कर उस औरत के साथ मारपीट पर उतर आई। मुझे अपने दिल में भरे बैर को दबाकर पति को पश्चाताप का मौका देना पड़ा। अब मैं समझ पाई हूँ कि मैं शैतान के अधिकार क्षेत्र में जी रही थी। शैतान के हाथों की जैसे कठपुतली बनकर रह गई थी। इंसानियत के बिना जी रही थी। मैं नरक वाली जिंदगी जी रही थी, लेकिन मैं इससे सम्मोहित थी। ये सोचती रही कि सार्थक जीवन जीने का यही एकमात्र तरीका है। परमेश्वर के वचनों ने मेरे दिल को खोल दिया। मुझे ये समझने दिया कि जिस तथाकथित सुखी जीवन के पीछे मैं भाग रही थी वो बेकार है, इसका कोई अर्थ ही नहीं है। मैं वे चीजें हासिल कर भी लूं तो क्या हो जाएगा? क्या ये बिल्कुल खोखली नहीं है?
हाँ।
मैंने परमेश्वर के ये वचन पढ़े। तुम एक सृष्ट प्राणी हो, तुम्हें परमेश्वर की आराधना करते एक अर्थपूर्ण जीवन जीना चाहिए। यदि तुम आराधना किए बिना अपने अशुद्ध शरीर में जीवन यापन करते हो तो क्या तुम मानव भेष में एक जानवर नहीं हो? क्योंकि तुम एक मनुष्य हो, तुम्हें परमेश्वर के लिए खुद को खपाना और समस्त दुखों को सहना चाहिए। तुम्हें जो थोड़ा दुख आज दिया जाता है उसे तुम्हें प्रसन्नतापूर्वक और निश्चित ही स्वीकार करना चाहिए। अय्यूब और पतरस के समान एक अर्थपूर्ण जीवन जीना चाहिए। इस जगत में मनुष्य शैतान का भेष धारण करता है, उसके द्वारा दिया गया भोजन खाता है और शैतान के अधीन कार्य और सेवा करता है और उसकी अशुद्धता में पूरी तरह कुचला जा रहा है। यदि तुम जीवन का अर्थ नहीं समझते हो या सच्चा मार्ग प्राप्त नहीं करते हो तो इस तरह जीने का क्या महत्व है? तुम सब सही मार्ग का अनुसरण करते हो, सुधार को खोजते हो। तुम सब बड़े लाल अजगर के देश में ऊपर उठते हो, तुम्हें परमेश्वर धर्मी बुलाता है। क्या यही सबसे अर्थपूर्ण जीवन नहीं है?
आमीन।
परमेश्वर का धन्यवाद। परमेश्वर के वचनों ने मेरे संकल्प को और मजबूत कर दिया। पृथ्वी पर हमारे जीवन में हमारी आस्था, परमेश्वर पर श्रद्धा और सृजित प्राणी का कर्तव्य निभाना ही मूल्यों और सार्थकता से जीने का अकेला तरीका है।
बिल्कुल।
अपनी दुनिया में मैं थक चुकी थी। अपनी शादी को लेकर लोगों के साथ झगड़े फसाद में उलझ गई थी। शैतान ने गहरा नुकसान पहुंचाया था। सर्वशक्तिमान परमेश्वर ने ही मुझे बचाया और परमेश्वर के घर लौटने का सौभाग्य दिया।
परमेश्वर का धन्यवाद।
परमेश्वर के वचनों ने मेरा पोषण किया ताकि मैं सत्य को समझ पाऊं, दुनिया की बुराई और अंधेरे को समझ सकूं, लोगों की भ्रष्टता के सत्य को समझ सकूं और दर्द को पीछे छोड़ सकूं।
परमेश्वर का धन्यवाद।
मेरे लिए परमेश्वर का प्रेम बहुत महान है। मुझे उनके प्रेम का मूल्य चुकाने के लिए अपना कर्तव्य ठीक से निभाना होगा, वरना मैं इंसान कहलाने या परमेश्वर के सामने जीने के लायक भी नहीं हूँ।
सही है।
फिर मैंने सुसमाचार का प्रचार करना और अपना कर्तव्य निभाना शुरू किया। इससे मेरे दिल को सुकून और खुशी मिली।
परमेश्वर का धन्यवाद।
अब जब कभी मैं अपने लिए परमेश्वर के उद्धार के बारे में सोचती हूँ तो मैं बस ये भजन गाने लगती हूँ, यदि परमेश्वर ने मुझे बचाया ना होता।
हम्म।
若不是神拯救我，我仍在世界漂流，在罪恶中苦苦挣扎，活着没有丝毫盼望。若不是神拯救我，我仍被魔鬼践踏，享受着最终之乐，不知人生路在何方。是全能神怜悯我，话语声声呼唤我，我听到神的声音，被提到神宝座前，天天吃喝神的话语，明白了许多的真理，看见人类败坏太深，实在需要神的拯救。